राहुल गांधी की सांसदी चली गई, घर छिन गया। विपक्ष के 140 से ज्यादा सांसदों को सस्पेंड करके बिल पर बिल पास करवाए गए। स्पीकर ओम बिड़ला के कार्यकाल में सदन में वो हुआ जो कि कभी आपातकाल में भी नहीं हुआ। जब तक इनके पास बहुमत था तब तक तो खूब तानाशाही चलाई, लेकिन अब विपक्ष मजबूत है और नेता प्रतिपक्ष राहुल गांधी है। भारतीय जनता पार्टी की हालत खराब है और इस हालत को और भी ज्यादा खराब करने का काम राहुल गांधी ने किया है। आपको बता दें, कल राहुल गांधी ने बजट पर सदन में अपना भाषण दिया और इस भाषण को एक बार फिर से काट दिया गया है, जिसके बाद से INDIA गठबंधन ने बवाल कर दिया है और तो और INDIA गठबंधन सुप्रीम कोर्ट जाने की तैयारी में है। तो जो कभी इतिहास में नहीं हुआ वो इस बार होने वाला है। तो कैसे पेच फंस गया है और अब क्या एक्शन होगा आपको बताएंगे, लेकिन उसके पहले कैसे राहुल गांधी ने स्पीकर ओम बिड़ला को घुटनों पर ला दिया है, फटाफट से बता देते हैं। तो जैसा कि आप जानते हैं कि राहुल गांधी ने किसानों के एक डेलीगेशन को सदन में मीटिंग करने के लिए बुलाया। सदन से ऑर्डर पास कर दिया गया कि किसानों को सदन में एंट्री नहीं मिलेगी। इसके बाद राहुल गांधी बाहर चबूतरे पर खड़े होकर किसानों का इंतजार करने लगे। अब वहीं पर जब मीडिया कर्मी आए तो राहुल गांधी ने कह दिया, मैंने किसानों को मिलने के लिए बुलाया था, उनको अंदर आने नहीं दिया गया है, कोई बात नहीं, अब उनसे बाहर जाकर मिल लेंगे। प्रधानमंत्री narendramodi से पूछो आखिर क्यों किसानों को अंदर नहीं आने दिया गया है। आपको बता दें, जैसे ही राहुल गांधी मीडिया के साथ किसानों से मिलने के लिए बाहर पहुंचे, तुरंत आनन फानन में इस आदेश को पलट दिया गया और राहुल गांधी से मुलाकात करने के लिए किसानों को सदन में एंट्री दे दी गई। किसान सदन में आए और राहुल गांधी के चैम्बर में मुलाकात की और मुलाकात के बाद मीडिया कर्मियों से भी बात की। आप वीडियो देख सकते हैं कि किसानों ने भी अपनी बाइट दी है और राहुल गांधी ने भी अपनी बाइट दी है। अब इसी के चलते भारतीय जनता पार्टी को टेंशन हो गई है, क्योंकि राहुल गांधी ने वो कर दिखाया है जो कि प्रधानमंत्री narendramodi कभी नहीं कर पाए। ये वो सरकार है जो कि किसानों को दिल्ली नहीं आने देती, लेकिन राहुल गांधी ने किसानों को दिल्ली तो छोड़िए सदन में बुला लिया है, सदन के अंदर बुला लिया है। अब इससे बीजेपी की हालत कितनी टाइट हो रही होगी आप अंदाजा लगा सकते हैं। जहां एक तरफ राहुल गांधी ने किसानों से मुलाकात की है, वहीं दूसरी तरफ मीडिया में बयान दिया है, वो भी सदन में खड़े होकर। अब जैसे ही ये बयान निकलकर सामने आया, वीडियो निकलकर सामने आया, सोशल मीडिया पर वायरल हुआ, उसके ठीक अगले दिन पत्रकारों को कांच के डब्बे में कैद कर दिया गया, पिंजरे में कैद कर दिया गया। आप वीडियो देख सकते हैं। अब इस वीडियो के सामने आने के बाद से बवाल मच गया और इसी मुद्दे को राहुल गांधी ने सदन में उठाया। जैसे ही राहुल गांधी ने इस मुद्दे को सदन में उठाया, स्पीकर ओम बिड़ला ने जवाब दिया है और जो जवाब निकलकर सामने आया है उसके बाद ओम बिड़ला चारों तरफ से अपने ही खेल में बुरी तरीके से फंसते हुए नजर आ रहे हैं।
स्पीकर सर, हुआ क्या?
वहां पे सर मुझसे मिलने एक फार्मर का डेलीगेशन आया, मुझे बताया गया कि फार्मर के डेलीगेशन को अंदर नहीं आने देंगे। मैं उनसे मिलने जब गया तब उनको अंदर आने दिया गया था। सर ये फैक्ट है सर। अब पता नहीं कोई मिसकम्युनिकेशन हुआ वो अलग बात है, बट फैक्ट यह है कि जब मैं मीडिया के साथ वहां गया तब दरवाजे पार्लियामेंट के, संसद के उनके लिए खुले, उससे पहले वो बंद थे।
ठीक है, please please no please please, एक मिनट, एक मिनट प्लीज।
और ये आप उनसे भी पूछ लीजिए sir।
आपने विषय उठाया इसलिए मैं बोल रहा हूं। ऐसे तो सदन की व्यवस्थाओं पर सवाल नहीं उठाना चाहिए। किसको आने दें, एक मिनट प्लीज बैठिए, किसको आने दें, किसको अलाउ नहीं करने दें, ये स्पीकर का जुरिडिक्शन होता है। नंबर एक, जब ये सूचना आई आप मिले, उनसे अंदर मिले, लेकिन उसमें एक सदन की मर्यादा का उल्लंघन हुआ कि कभी भी सदन में मान्य सदस्य के अलावा दूसरा कोई व्यक्ति बाइट नहीं दे सकता। और हाँ, और आपकी मौजूदगी में उन्होंने बाइट दी, ये क्लियर करना चाहता हूँ।
सर ये टेक्निकलिटी है सर, ये मुझे मालूम नहीं थी।
तो सुना आपने कि किस तरीके से नेता प्रतिपक्ष राहुल गांधी के सवाल पर स्पीकर ओम बिड़ला झूठ बोलते हुए नजर आ रहे हैं, वो भी लगातार झूठ बोलते हुए नजर आ रहे हैं। पहली बात कहना है कि हमने सदन में किसानों को एंट्री लेने से नहीं रोका, ये पहला झूठ। और दूसरा कहना है कि सदन के परिसर में सांसदों के अलावा कोई और बाइट नहीं दे सकता है। इस पर राहुल गांधी कहते हैं कि मुझे टेक्निकलिटी की जानकारी नहीं थी। अब यहां पर सवाल ये खड़ा होता है कि अगर मान भी लिया जाए कि राहुल गांधी को टेक्निकलिटी की जानकारी नहीं थी, लेकिन क्या ये जानकारी स्पीकर ओम बिड़ला को भी नहीं है? आपको बता दें, ऐसा पहली बार नहीं हुआ है कि सदन में खड़े होकर सांसद के अलावा किसी और ने बाइट दी है, मीडिया कर्मियों से बातचीत की है। पहले भी आप तस्वीरें देख सकते हैं कि जब ये लोग वुमेन्स रिजर्वेशन का बिल लेकर आए थे तो किस तरीके से एक्ट्रेस ने बाइट दी है, मीडिया से बातचीत की है और एक ने नहीं, लगातार कई अभिनेत्रियों ने मीडिया कर्मियों से बातचीत की है। अब ये वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है, कांग्रेस की तरफ से भी शेयर किया गया है और आलोक शर्मा है, कांग्रेस के तेज तर्रार प्रवक्ता है, ओम बिड़ला के वीडियो के साथ शेयर करते हुए लिखते भी हैं कि ओम बिड़ला जी फिर गजब कर दिए, इस बार वो सदन की ऐसी जादुई मर्यादा निकाल कर लाए हैं जो मन माफिक बदलती रहती है। तो कैसे बदलती रहती है, कैसे खेल किया जा रहा है और कैसे ओम बिड़ला इन वीडियो के सामने आने के बाद से अपने ही खेल में फंसते हुए नजर आ रहे हैं, आप अंदाजा लगा सकते हैं। वैसे भी स्पीकर ओम बिड़ला की हालत खराब है। अब ऐसे हालातों में जैसे ही ये वीडियो निकलकर सामने आए जिसमें एक्ट्रेस सदन के परिसर में खड़े होकर बाइट देती हुई नजर आ रही हैं, आनन फानन में स्पीकर ओम बिड़ला ने मीटिंग बुलाई है। आप तस्वीरें देख सकते हैं, ये मीटिंग किसी और के साथ नहीं, उन्हीं पत्रकारों के साथ बुलाई गई है जिन पत्रकारों को कांच के पिंजरे में कैद कर दिया गया है। और और तो और ओम बिड़ला ने अब इन पत्रकारों को आश्वासन भी दिया है कि जो भी आपकी समस्या है हम इसका जल्द से जल्द निराकरण करेंगे। और इतना ही नहीं, अब तो खबर भी निकलकर सामने आ गई है कि संसद परिसर में पत्रकारों की आवाजाही पर लगाए गए प्रतिबंध को हटाया गया है, कल से पत्रकार कर सकेंगे कवरेज। तो ये राहुल गांधी की ताकत है, नेता प्रतिपक्ष राहुल गांधी की ताकत है, जिन्होंने सदन में पत्रकारों का मुद्दा उठाया, किसानों का मुद्दा उठाया। अब इसके आगे ओम बिड़ला को झुकना पड़ा है। यहां पर सवाल इस बात का खड़ा होता है कि नेता प्रतिपक्ष राहुल गांधी से भारतीय जनता पार्टी की हालत कितनी खराब होती है। आप अच्छे से जानते हैं कि बजट पर जब राहुल गांधी ने अपना भाषण दिया तो उन्होंने चक्रव्यूह का जिक्र किया है। उनका कहना है कि चक्रव्यूह में छह लोग होते हैं और भारत के चक्रव्यूह में भी छह लोग हैं, मोदी सरकार में भी छह लोग हैं जो पूरी की पूरी सरकार चला रहे हैं। इसमें mohanbhagwat हैं, मोदी हैं, शाह हैं, अजीत डोभाल हैं, अंबानी है और अडानी है। अब इन शब्दों को भी राहुल गांधी के भाषण से हटा दिया गया है। जी हां, एक बार फिर से राहुल गांधी के भाषण पर कैंची चलाई गई है। बिग ब्रेकिंग निकलकर सामने आई है, खबर निकलकर सामने आई है। खबर देखिए, इसमें लिखा भी हुआ है कि राहुल गांधी के भाषण पर फिर चली कैंची, संसदीय रिकॉर्ड से चार शब्द हटा दिए गए हैं और वो चार शब्द हैं mohanbhagwat, अडानी, अंबानी, अजीत डोभाल। अब इन शब्दों को हटाया जा चुका है। अब राहुल गांधी ने चक्रव्यूह का जिक्र किया। अब चक्रव्यूह से आप जब नामों को ही हटा देंगे तो चक्रव्यूह के बयान का क्या ही मतलब रह जाएगा, आप समझ सकते हैं। किस तरीके से अभिव्यक्ति की आजादी का हनन किया जा रहा है, किस तरीके से पब्लिक को मूर्ख बनाया जा रहा है, आप इस एक्शन से अंदाजा लगा सकते हैं। अब इसी पर वरिष्ठ वकील है kapilsibal, उनका कहना है कि पब्लिक का हक है कि सदन में क्या चल रहा है वो सुने, और अगर उन्हें सुनने नहीं दिया जाता है तो INDIA गठबंधन सुप्रीम कोर्ट जा सकता है।
और जो भी कार्रवाई पार्लियामेंट में हो रही है, that is part of freedom of expression of the people of this country.
ठीक बात।
जनता का उनका ये राइट है and part of their freedom because they want to know कि भाई पार्लियामेंट में क्या हो रहा है। तो उस राइट का उल्लंघन हो रहा है अगर आपका माइक बंद हो जाए और यार आपको दिखाया ना जाए।
ठीक, इस पे हम पॉलिटिकल पार्टी के लीडर्स बातचीत करेंगे। अगर इतना आगे कदम बढ़ाना पड़ेगा तो उसके लिए भी हम लोग बढ़ेंगे।
तो वरिष्ठ वकील kapilsibal ने akhileshyadav से इंटरव्यू के दौरान पहले ही कह दिया था कि अगर आपका माइक ऑफ किया जाता है, बोलने का मौका नहीं दिया जाता है या फिर कि आपको दिखाया नहीं जाता है, तो अभिव्यक्ति की आजादी के तहत आप सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं। अब इस पर भी akhileshyadav ने भी कहा कि अगर इतना आगे जाना पड़ेगा और इसकी नौबत आएगी तो हम सुप्रीम कोर्ट भी जाएंगे। तो अब सवाल खड़ा होता है कि क्या ये नौबत आ गई है?
क्या ओम बिड़ला ने अपनी सारी हदें पार कर दी है? क्या वो होने वाला है जो कि इतिहास में कभी नहीं हुआ? क्या अब सदन पर कार्रवाई या फिर यूं कहे एक्शन सुप्रीम कोर्ट लेगा? तो कई सवाल खड़े होते हैं। इन सवालों के जवाब में इस पूरी खबर पर आपको क्या लगता है, क्या इंडिया गठबंधन को स्पीकर ओम बिड़ला के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट जाना चाहिए? जो भी आपकी राय है हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, सब्सक्राइबर बटन दबाएं, हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, ज्वाइन करें। फिर मिलती हूं अगली खबर के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।